दोस्तों, अगर आप जानना चाहते हैं कि जो अंडरग्राउंड केबल होती है उसको कैसे कनेक्ट किया जाता है और उसमें जो केबल में हम लग लगाते हैं उस लग को कैसे लगाया जाता है और उसको हम कैसे crimp करते हैं, तो सब कुछ डिटेल में जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये हमारी अंडरग्राउंड की स्ट्रीट लाइट है और यहाँ पर एक केबल है, वो हमारे अंडरग्राउंड जो ज़मीन के अंदर है वो ख़राब हो गई है। तो उसके लिए हमने दूसरी केबल डाली है यहाँ इस स्पान के लिए। तो इस स्पान की जो केबल है इसको हमें कनेक्ट करना है यहाँ पर, ये जो बॉक्स है यहाँ पर हमें ये केबल है वो कनेक्ट करनी है। तो सबसे पहले क्या करना होगा, हमें जो केबल है उसमें से जो हमारे वायर हैं, ये फोर कोर की केबल है, तो ये वायर निकालना होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, केबल के एक फुट के करीब जो हमारे बॉक्स में कनेक्शन हो जाए उतने केबल को हमें यहाँ पर काट लेना चाहिए। यहाँ पर देखिए ये ऐसे काटेंगे कि जिससे जो आर्मट है वो भी हमारा कट जाए और जो हमारा अंदर की केबल है वो डैमेज ना हो, जो अंदर जो वायर होते हैं वो डैमेज ना हो, जो आर्मट है वो कट जाए। और हम दो तीन आर्मट को ऐसे ही खाली छोड़ देंगे, उसको नहीं काटेंगे, जिससे वो हमारी अर्थिंग में कनेक्ट हो जाएगी। तो देखिए इस प्रकार से छील लेंगे और फिर हम इसको चाकू की सहायता से ये जो ऊपर का जो कवर है, इसका जो केबल का जो इंसुलेशन है, इसको हटा देंगे। तो देखिए यहाँ पर जो सर्दी का टाइम है तो यहाँ पर जो केबल है बहुत हार्ड हो गई है, तो ये बड़ी मुश्किल से छिलती है। केबल की जो जो ऊपर का कवर है, जो इंसुलेशन है, वो बहुत मुश्किल से छिलता है। तो हमें आसानी से इसको छीलना होगा जो चाकू होती है उसकी सहायता से। तो देखिए इस प्रकार से हम केबल का जो इंसुलेशन है निकाल देंगे और उसके बाद जो हेक्सा ब्लेड से हमने जो आर्मट थे, कुछ आर्मट को हमने काट दिया था, तो इस प्रकार से हम उसको निकाल देंगे। तो इसके लिए हम दो आर्मट को बचा के रखेंगे जिससे हम उसको अर्थिंग में कनेक्ट कर दें। और अब जहाँ से हमने केबल को आर्मट को हटा दिया है, लेकिन उससे हम एक इंची नीचे से भी जो इसका इंसुलेशन है, केबल का इंसुलेशन है, उसको काटेंगे और जो आर्मट है वो वहाँ पर लगा रहने देंगे, आर्मट को नहीं काटना चाहिए। तो इसके बाद हम यहाँ का इंसुलेशन निकाल देंगे। तो देखिए हमने यहाँ का जो इंसुलेशन है वो निकाल दिया है और इसके जो दो आर्मट थे वो हमने बड़े रखे हैं। तो अब हमें क्या करना होगा, इसकी जो केबल है इसको जो एक और जो हमारा इंसुलेशन रहता है, जो वायर रहते हैं, तो जो फोर कोर के जो वायर हैं हमारे फोर वायर हैं, उसके ऊपर एक इंसुलेशन है, उसको हमें इस प्रकार से चाकू की सहायता से निकाल देना होगा। तो हमारे जो वायर हैं वो निकल आते हैं। और अब हमें क्या करना होगा, ये जो बॉक्स है इसके अंदर एक होल है केबल के साइज़ का, तो हमें क्या करना होगा, ये केबल है उसके अंदर डालनी होगी, होल के अंदर डालनी होगी। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर हम केबल को इस प्रकार से अंदर करेंगे और जब केबल जो अंदर हो जाएगी और आर्मट भी हमारे जो एक इंची के आर्मट बच्चे थे वो सारे वो ऊपर आ जाएंगे, तो फिर हम क्या करेंगे, ऊपर जो आर्मट थे उनको सभी को फैला देंगे, मोड़ देंगे, जिससे क्या होगा, जब भी अब केबल को हम नीचे की साइड खींचेंगे तो केबल है वो नीचे की साइड नहीं खींचेगी, जो आर्मट है वो हमें उसको रोक के रखेंगे। और जो दो बड़े वाले वायर हमने रोक के रखे थे, बचा के रखे थे, उसको अर्थिंग में कनेक्ट कर देना होगा, जिससे वहाँ पर अच्छी अर्थिंग मिल जाए। तो देखिए हमने वायर को इस प्रकार से कनेक्ट कर लिया है। और अब हमें जो वायर से देखिए हमने अगर वायर को इतना छीलेंगे जिससे जो लग है वो हमारा उसमें जो इंसुलेशन में पर ना चढ़े, तो इस प्रकार से चाकू की सहायता से हमें ये केबल का जो एक फेस है, बी फेस को हम कर रहे हैं, तो बी फेस को इतना छील लिया है और ये हमारा एल्युमिनियम वाला लग है, तो इसको हमें उस पर चढ़ा देना होगा। क्योंकि ये केबल एल्युमिनियम की है तो इस पर एल्युमिनियम का लग ही लगेगा। तो इसको लग को हमें इतना फिक्स अच्छे से बिठा देना चाहिए जिससे वो हमारा जो इंसुलेशन है वहाँ तक टच हो जाए। और उसके बाद ये हमारा crimping टूल है और crimping टूल से इसको जो लग है उसको अच्छे से क्रिम्प करेंगे, जिससे जो हमारा लग है वो बाहर की साइड ना निकले, लूज़ भी ना रहे, जिससे जो हमारी केबल है वो हीट ना हो। तो इस प्रकार से हमें दो तीन जगह इसको अच्छे से क्रिम्प कर देंगे तो ये केबल से अच्छे से कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए हमने इस प्रकार से इसको कनेक्ट कर दिया है और जो लग के पास है अब हम उसको टेप भी लगा देंगे, कनेक्शन जो वहाँ पर कनेक्शन करना होता है वहाँ पर छोड़ देंगे और बाकी का हम इस पर टेप लगा देंगे। इससे जो इंसुलेशन बना रहता है, जो दूसरा वायर है उससे टच होने से डर नहीं रहता है। तो देखिए हमने इस प्रकार से सभी वायर्स में इस प्रकार से लग कर लिए हैं और अब हमें इनको कनेक्ट करना है इस बॉक्स में। तो देखिए इस बॉक्स में हमारी दो और केबल आ रही हैं, एक हमारी राइट साइड पर जा रही है, एक लेफ्ट साइड पर जा रही है, आगे जो स्ट्रीट लाइट है उन वहाँ पर जा रही है। तो देखिए अब हमें इसको कनेक्ट करना है। तो ऊपर हमारा आर फेस है, वहाँ पर हम हमने नट बोल्ट लगाए रखे हैं, तो नट बोल्ट में हमें कनेक्ट करना है। तो देखिए इस प्रकार से इसको कनेक्ट कर देंगे। तो आर फेस है उसको हमने ऊपर की साइड कनेक्ट कर दिया है। और देखिए यहाँ पर जो है वो जगह कम है इस बॉक्स के अंदर और केबल ज़्यादा है, तो हमें इसको अच्छे से जगह बना के फिर इसको फिक्स करना है और देखना है कि जो हमारी केबल है वो दूसरे फेस से टच ना हो या जो न्यूट्रल पॉइंट है उससे टच ना हो, नहीं तो जो केबल है हमने डाली है अगर शॉर्ट सर्किट होगा तो वो केबल है वो पूरी तरह से फिर से ख़राब हो जाएगी। तो देखिए इस प्रकार से हमारा जो बाई फेस है उसको हमने बीच में लगा लिया है और नट बोल्ट को लगा देंगे। और इसके बाद जब हमारे तीनों केबल कनेक्ट हो जाएंगी उसके बाद हम इसको अच्छे से टाइट करेंगे नट बोल्ट को।
ठीक है। तो इस प्रकार से अब हमारा बी फेस है, इसको भी हमें कनेक्ट कर लेना होगा। तो यहाँ पर हमने तीनों नट बोल्ट को ऊपर से लेकर नीचे तक लगाया है तीनों फेस के लिए। तो हमारा ऊपर रेड फेस है, बीच में वाइट फेस है और सबसे नीचे ब्लू फेस है। तो इन तीनों को हम ऐसे कनेक्ट कर देंगे और यहाँ पर नट बोल्ट को अच्छे से लगा देना होगा। और देख लें, एक बार अच्छे से देख लें कि हमारा कोई भी वायर है वो हमारा दूसरे फेस से टच ना हो, क्योंकि हमारा एक ही नट बोल्ट पर तीन केबल के कनेक्शन होंगे। एक तो मेन केबल आ रही है वो, और दूसरी हमारी जो आगे जाएगी या जो हमारे लेफ्ट साइड में जाएगी। तो यहाँ पर तीन केबल कनेक्ट हो रही हैं। देखिए इस प्रकार से हमने कनेक्ट कर दिया है और अच्छे से देख लिया है कि कोई भी केबल है वो एक फेस दूसरे फेस में टच ना हो। इसके बाद जो हमारा एक वायर रह गया है वो हमारी इसी पोल की लाइट का है, तो उसको हम किसी भी फेस पे कनेक्ट कर देंगे और दूसरी लाइट जो दूसरे पोल पर जाएंगे वो उसको दूसरे फेस पर कनेक्ट करेंगे। इससे क्या होगा, जो लोड है वो हमारा तीनों फेस पर बराबर बना रहेगा।